अपने दर्सकों को बता दें महवा से बड़ी खबर महोबा से मिल रही है जहां 30 फिट गहरे बोर्वेल में एक मासूम गिरा है NDRF और SDRF की टीम रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी हुई है बच्चे को ऑक्सीजन देकर बचाने की पूरी कोशिश की जा रही है ये बड़ी खबर थोड़ी देर में बच्चे को निकाला जा सकता है ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं महोबा में 30 फिट गहरे बोर्वेल में एक मासूम बच्चा गिरा है NDRF और SDRF की टीम Rescue Operation में जुटी हुई ही देखिए तस्वीरे एक्स्वीरे अपने दश्कों को दिखा रहे हैं इस वक्त महाँ पर Rescue Operation चल रहा है और बच्चे को ऑक्सीजन देकर बचाने की पूरी कोशिश की जा रही है यही कोशिश टीम की तरफ से हो रहे है कि बच्चे को सुरक्षिद बाहर निकाला जा सके लगातार यह Rescue Operation बहाँ पर चल रहा है तो यह बड़ी जानकारी यह दिन की तस्वीरे अपसे कुछी देर पहले की यह तस्वीरे हैं जब बच्चे को बचाने के लिए देखे साथ में ही अक और यहाँ पर गढठा घोदा जा रहा है ताकि 1 के जरीय बच्चे से संपर्क साधा जा सकते सके बच्चे को ऑक्सीजन देकर बचाने की पूरी कोशिश यहाँ पर की जा रही है और थोड़ी ही देर में बच्चे को बाहर निकाला जा सकता है NDRF और SDRF की टीम rescue operation में जुटी हुई है महोबा में 30 फिट गहरे बोरवेल में मासूम गिरा है ये बड़ी खबर NDRF और SDRF की टीम rescue operation में जुटी हुई है बच्चे को oxygen देकर बचाने की पूरी कोशिश यहां पर की जा रही है देखें लगातार ये हादसे जो हैं वो बढ़ रहे हैं तमाम जगों पर इस तरह की खबरें निकल कर सामने आती हैं जब बच्चे बोरवेल में गिरते हैं प्रशासली खामियों के चलते पेरेंट्स की लापरवाही के चलते मासूम बच्चों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ता है और अब एक और मासूम यहां पर जिंदगी और मौत से जूज रहा है NDRF और SDRF की टीम की कोशिश यही है कि बच्चे को सुरक्षित बाहर निकाला जाए लेकिन इस कोशिश में कामियाबी कितनी मिलती है यह कुछ देर बाद साफ हो पाएगा यह एक्स्क्लूसिव तस्वीरें दिन की तस्वीरें हैं कुछ समय पहले की तस्वीरें हैं NDRF और SDRF की टीम डेस्की ऑपरेशन में जोटी हुई है जस वक्त यह ओपरेशन चल रहा था वहाँ पर प्रशासनी कमला भी मौजूद था और किस तरह की तस्वीरें महाँ पर कुछ समय पहले निकल कर आई थी वो तस्वीरें आप तक हम पहुँचा रही है और जानकारी यही मिल रही है कि बच्चे को निकालने की पूरी कोशिश हो रही है औक्सीजन दी जा रही है बच्चे को ताकि उसको सुरक्षित बाहर निकाला जा सके उमीद यही जताई जा रही है कि थोड़ी ही देर बाद बच्चे को बाहर निकाला जा सकता है NDRF और SDRF की टीम rescue operation में जोटी हुई है ये exclusive तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कुछ समय पहले कि जब वहाँ पर लगातार प्रशासनी कमला जोटा हुआ था कि कैसे बच्चे को सुरक्षित निकाला जाए और अब बच्चे को oxygen देकर बचाने का पूरा प्रयास यहाँ पर किया जा रहा है राग्मेंद्र मेरे सहयोगी जादा जानकारी दे रहे है राग्मेंद्र क्या अपडेट है आपके पास फिलाल क्या है सिथी बहाँ पर देख रहे है